हॉस्टलों पर रातों में द्रोन कैमरे मनरा रहे हैं जिससे यहां रहने वाली छात्राओं की नीद उड़ी हुई है लेकिन युनिवरस्टी प्रबंदन मामले को गंभीरता से लेने के बज़ाए छात्राओं की आवास को ही दबाने में चुटा है हाला की युनिवरस्टी प्रबंदन इस ड्रोन कैमरे के मनराने की बात से साफ इंकार कर रहा है जबकि हॉस्टल में रहने वाली छात्राओं अपने मुबाइल फोन से इन ड्रोन कैमरों की वीडियो क्लिप तक बना कर दिखा रही हैं हॉस्टल में रहने वाली के च्छात्राओं पिछले करीब 20 दिन से धहशत के साई में रह रही हैं यह धहशत उन ड्रोन कैमरों की वचा से है जो रातों को इन हॉस्टल की छतों और कमरों के आसपास मंडराते हुए देखी जा रहे हैं बीस दिन से यहाँ पर डल्स होस्टल में इक ड्रोन गुन रहे हैं और बीस दिन से ही लगातार लटकिया कंप्लेण भी कर रही हैं रिटन में भी वीसी तक जा चुकी है रात के दस वजे से लेकर बारा एक वजे तक चीफ वोर्डन और वोर्डन और CSO की प्रेजिंस में भी वहाँ ड्रोन गुनता रहा लेकिन हमारी शिकायत को नजर अंदाज करते हुए हमें सिर्फ बैक आया गया यह कहके कि यह एरोप्लेन है अलग लग होस्टलों में अलग लग जगह पे लड़कियों ने बकाईदा देखे हैं लड़कियों के पास वीडियो भी हैं फोटोस भी हैं ड्रोन की आते हुए कि और अधीकारियों परसाशन को लग बद 10 दिन से इस बात की खबर है तीन दिन से तो परसाशन ने खुद SP सर को लिखा हुआ है जब यहां पर पुलिस आई जब पुलिस सामने आती है तो ड्रोन नहीं आता जैसे ही पुलिस चली जाती है ड्रोन फीडा आज़ता है क्या पाई आप लगबग 15-20 दिन पहले भी कुछ बच्चाय थे यह कहते हुए कि हमने वहाँ एक ड्रोन जैसा उबजेक्ट दिखा है उसके बाद तरंत सिक्यूर्टी परसनल को जो हमारे इंटरनल स्टाफ है उनको हमने कह जिया था कि जो गल्स होस्टल की वोल्स हैं उसके पास भी स्क्यूर्टी मैंन अपने बिठाओ और जैसे ही दिखाई दे और अपनी कारवाई शुरू करो देखो क्या चीज़ है उसके बाद से स्क्यूर्टी हमारी चोकस है और चार-पाई दिन पहले फिर कुछ ऐसा नजर आया जैसा बताया गया है स्क्यूर्टी स्टाफ हमारा और प्लिस भी आगी थी और वो सारे पीछे तक बल्की गर्ल्स होस्टल के पीछे तक आगे पीछे सफेदे हैं और रेलवे लाइन तक भी गए देखने लेगन उनको ऐसा कुछ नजर नहीं है एक हलकी लाइट लाइट जरूर कहीं से हो सकता है किसी जगा से आरी होगी तो वो नजर आई थी बाकी कुछ और नजर नहीं है